City Home News देख रहे सभी दर्शकों का मैं नलिनी स्वागत करती हूँ। आज 29 सितंबर है, यानी कि वर्ल्ड हार्ट डे। और वर्ल्ड हार्ट डे आज ही के दिन क्यों मनाया जाता है, इसके क्या कारण है, हम जानेंगे। हमारे साथ यहाँ पे जुड़ने लगे हैं डॉक्टर एस एस सीबिया, तो इनसे बातचीत करेंगे और इनसे जानेंगे वर्ल्ड हार्ट डे के बारे में। नमस्कार सर, आपका हमारे चैनल पर पहले स्वागत है।
Thank you.
Ji.
World health day एक बहुत इम्पॉर्टेंट दिन है।
जी।
इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि कुछ बीमारियां हैं जो कि बढ़ रही हैं और कुछ है जो कि बढ़ रही हैं और कंट्रोल की जा सकती हैं।
जी। जी।
इसलिए इंटरनेशनल लेवल पे सोचा गया कि एक ऐसा दिन रखा जाए जिस पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट किया जाए, ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट की जाए।
जी।
वर्ल्ड हार्ट डे इसलिए रखा गया है ताकि इस दिन लोगों को अवेयरनेस दी जाए हार्ट के प्रॉब्लम्स के बारे में।
जी, तो ये वर्ल्ड हार्ट डे 29 सितंबर को ही क्यों चुना गया? 29 सितंबर, क्योंकि कोई और दिन भी हो सकता था वर्ल्ड हार्ट डे।
दिन में क्या है, गलत बात तो यह है कि एक दिन होना चाहिए।
जी।
ठीक, मैं तो ये सोचता हूँ कि <clears throat> रोज़ जो है आप एक नया काम करते हो और जब नया काम करते हो एक नया दिन है।
जी।
जो नया दिन है तो आपका लाइफ का पहला दिन जो होता है वो बर्थडे होता है। तो मैं तो ये सोच के चल, चलता हूँ कि हर डे आपका बर्थडे है।
जी। जी।
ठीक, इसलिए सिर्फ एक दिन है, मैं इसको रिलेशन में नहीं डालना चाहूँगा। रिलेशंस हैं लेकिन मैं उस टॉपिक पे नहीं जाना चाहूँगा। मैं तो चाह, ये चाहूँगा कि एक दिन है, एक दिन मना रहे हैं।
जी। तो जैसे कि आजकल के टाइम में देखा जा रहा है जो छोटे-छोटे बच्चे उनमें भी हार्ट की प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा हो रही है, छोटे-छोटे बच्चों को हार्ट अटैक आ रहा है, तो इसके क्या कारण है?
इसके बहुत से कारण हैं। पहले तो हम लोग ले कि कुछ डिजीज़ हैं जो कि कंजेनिटल हैं, कुछ बाद में एक्वायर्ड हैं। जो कंजेनिटल हैं वो इसलिए ज़्यादा हो रही है कि हम लोगों का रहन सहन गलत हो गया है।
जी।
जब बच्चा पैदा होता है उसके पहले उसके मदर के क्या एनवायरनमेंट है, तो उस पर सब पे डिपेंड करेगा।
जी। जी।
हमारी जितनी बीमारियां हैं या हम जो हैं वो बेसिकली दो चीज़ों पे निर्भर करता है।
जी।
एक तो है जेनेटिक जो हमने एक्वायर किया, दूसरा है जो एनवायरनमेंट के साथ उसके ऊपर क्या क्या इफेक्ट्स हुए। तो जो जेनेटिक डिजीज़ हैं, ठीक, एक तो वो आ गई हार्ट की। लेकिन जो आप बेसिकली पूछ रहे हो <clears throat> वो है कि हार्ट अटैक यंगर एज में क्यों हो रहा है।
जी।
उसे बहुत से कारण है कि हम लोगों का लाइफस्टाइल बहुत ख़राब हो चुका है।
जी।
ना हमारा खाना पीना ठीक है, ना हमारा रहन सहन ठीक है, हमारी एक्सरसाइज कम है, हम जो है
जी। जी।
जिस वातावरण में सांस ले रहे हैं हम वहीं से शुरू हो जाए, वही हमारा साफ नहीं है।
जी, तो हमें कैसी लाइफस्टाइल अपनानी चाहिए कि ताकि हम इन खतरनाक बीमारियों से दूर हों और हमें हार्ट अटैक की प्रॉब्लम तो ना ही आए, क्योंकि आजकल अ, कोरोना का टाइम चल रहा है और कोविड के टाइम में तो काफ़ी ज़्यादा लोगों को अवेयर होने की ज़रूरत है इन सब चीज़ों से, तो आप क्या कहेंगे उन लोगों?
अ, सबसे पहले तो हमारे थॉट्स ठीक रहने चाहिए,
जी।
क्योंकि जो ब्रेन है वो सब चीज़ कंट्रोल करता है। स्ट्रेस एक बहुत बड़ा फैक्टर है आजकल।
जी।
अगर स्ट्रेस कम होगा तो हम लोगों का जो शरीर ठीक रहेगा और हार्ट ठीक रहेगा, फिर खाना पीना ठीक रहेगा।
जी।
उसके लिए सबसे सिंपल बात है कि हम लोग जितना नेचर के नज़दीक का खाना खाएंगे उतना अच्छा है।
जी।
जो वेजिटेबल्स हो गए, फ्रूट्स हो गए, उसमें एक घी, तेल, हर तरह का फैट कम हो, शुगर कम हो, टाइम टू टाइम हम लोग अपना चेकअप करवाते रहें, स्पेशली शुगर और ब्लड प्रेशर के लिए।
जी। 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 जी।
ठीक? तो
आपने जैसे कि बोला स्ट्रेस, तो स्ट्रेस कईयों का जो दिमाग है वो स्ट्रेस में काफ़ी स्ट्रेस में भी कईयों को हार्ट अटैक आता है, तो ये कनेक्टेड कैसे होते हैं ये चीज़ें, ये बात।
अगर अभी बाहर आपके एक धमाका होता है, हम सहम जाते हैं, ठीक?
जी। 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 जी।
स्ट्रेस होता है, हम सहम जाते हैं।
जी।
और सहमने का मतलब सिर्फ बाहर से नहीं, हमारी जो आर्टरीज है वो भी टाइट हो जाती हैं। अगर वो बहुत देर तक टाइट रह जाए, आगे ब्लड फ्लो कम हो जाएगा, हार्ट अटैक हो जाएगा। अगर हमें आदत पड़ जाए स्ट्रेस में रहने के लिए, तो आर्टरी जो हैं, जो कि खुली होनी चाहिए, धीरे धीरे बंद होकर वहीं रह जाती हैं और इसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट आ जाता है।
जी।
इसमें एक चीज़ मैं कहूँगा कि लोग कहते हैं कि स्ट्रेस हम कैसे रोक सकते हैं, ठीक?
जी, बिल्कुल।
क्या हम बारिश को रोक सकते हैं? <clears throat> नहीं ना रोक सकते, लेकिन अपने आप को गीला होने से तो बचा सकते हो ना, ठीक?
जी, नहीं, नहीं रोक सकते। जी।
तो वैसे ही है, जैसे हम अपने आप को बारिश को हम नहीं रोक सकते, लेकिन अपने बचाने के लिए हम एक छतरी ले सकते हैं।
जी। जी।
उसी तरह स्ट्रेस के फैक्टर्स अगर हम नहीं रोक सकते, लेकिन अपनी थिंकिंग प्रोसेस के साथ हम उसके इफ़ेक्ट्स हम रोक सकते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये नहीं कि स्ट्रेस नहीं, गल बात यह है कि ये स्ट्रेस मैनेजमेंट कैसे करना है।
जी।
और अनफॉर्चुनेटली स्ट्रेस मैनेजमेंट की तरफ लोग ध्यान नहीं दे रहे, सब स्ट्रेस की तरफ दे रहे हैं।
जी, बिल्कुल।
तो हर स्ट्रेस का जो है एक मैनेज करने का तरीका है और वो वेरी करेगा person to person, situation to situation.
जी। जी। तो जो हार्ट है, ये हार्ट की बीमारी बहुत ही ख़तरनाक बीमारी होती है, जानलेवा बीमारी होती है। तो आप हमारे दर्शकों को थोड़ी ऐसी टिप्स दीजिए ताकि वो इस बीमारी से थोड़ा कोसों दूर रहे और उनको ये बीमारी ना लगे। उन्हें कैसा लाइफस्टाइल अपनाना चाहिए, कैसा खान-पीन रखना चाहिए?
सबसे पहले टाइम मैनेजमेंट, अपना एक शेड्यूल होना चाहिए। उस शेड्यूल में आपके लिए रेस्ट करने का टाइम होना चाहिए, मेडिटेशन का टाइम होना चाहिए और एक्सरसाइज का टाइम होना चाहिए।
जितना स्ट्रेस जो है उसको मैनेज करो। सबसे बेस्ट मेथड है कि आप उसके लिए मेडिटेट करो। आपकी संगत ऐसी हो, आपके एनवायरनमेंट ऐसा हो, आपके दोस्त ऐसे हों, ताकि आप उनके साथ डिस्कस करके स्ट्रेस रिलीव कर सके।
जी। तो जैसा कि आपने जाना आज वर्ल्ड हार्ट डे था और आज के दिन जो हमने बात करी डॉक्टर एस एस सेविया से, जिन्होंने आपको अच्छे तरीके से बताया कि आपको अपने लाइफस्टाइल में बदलाव लाने की ज़रूरत है। अगर आप अपने लाइफस्टाइल को सही रखते हैं तो आप इन बीमारियों से कोसों दूर रहेंगे और आपको हार्ट अटैक की बीमारी नहीं आएगी। मुझे उम्मीद है कि आपको अपने सवालों के जवाब मिल गए होंगे। अगर आपको आपके सवालों के जवाब नहीं मिले तो आप उन सवालों को कमेंट बॉक्स में लिखें, हम ज़रूर आपके उन सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। और ऐसे ही अपडेट्स जानने के लिए देखते रहिए City Home News. Cameraman Sagar के साथ नलिनी।